Dosto, जैसा कि हम सब जानते हैं कि हम इंसान हैं और इंसान वो है जिससे गलतियां भी होती हैं। कुछ लोग अनजाने में गलतियां या गुनाहों को अंजाम देते हैं और कुछ जानते हुए भी कि उनके आमाल गुनाहों में शुमार हैं, ऐसे कामों और गुनाहों को अंजाम देते रहते हैं। दोस्तों, गलतियां या गुनाह लगभग सभी से होते हैं, हर कोई करता है, पर अल्लाह फरमाता है कि गुनाहगारों में आला और बेहतरीन लोग वो हैं जो अपने सगीरा और कबीरा गुनाहों की मुआफ़ी मांगें, और बहुत लोग अपने गुनाहों से तौबा या माजरत भी करते हैं। लेकिन कई मर्तबा या कई लोगों के दिल में ये ख्याल भी आता है कि हम KaisePataKarein ki अल्लाह के हुजूर में, अल्लाह की बारगाह में हमारी Tauba Qabool Huye Ya Nhi। तो आज हम आपको यही बताने जा रहे हैं कि जब बंदाए खुदा अपने गुनाहों से माजरत करता है, तौबा करता है, तो उसकी Tauba Qabool Huye Ya Nhi, ये वो कैसे पता लगा सकता है। तो आज के वीडियो में हम आपको यही बताने जा रहे हैं कि TaubaQaboolHoneKi4 कौन सी निशानियां हैं जिससे आप ये पता कर सकते हैं कि आपने जो तौबा की, जो माजरत की, वो अल्लाह की बारगाह में कबूल हुई या नहीं। As Salam u alaikum Dosto, welcome back to our channel SherEAli। मैं हूं इरम अली और आज हम जो वीडियो आपको बता, बनाने वाले हैं उसे शुरू करने के पहले मैं आपको एक बार याद दिला दूं कि आप हमारा चैनल Subscribe करें। आप चाहे नए हों हमारे चैनल में या पुराने हों, आपने अभी तक नहीं किया है तो प्लीज़ हमारा चैनल को Subscribe करें और Bell Icon को हिट करें ताकि आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस जो हैं आपको मिलते रहें। और साथ ही अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आते हैं तो उन्हें लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए हम बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ। तो दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं कि लगभग लगभग हर आदम, हर इंसान जो है वो गलतियां करता है, जाने अनजाने, जानते हुए अनजाने में वो कई गलतियां, कई गुनाहों को जो है करता है। पर जैसा कि अल्लाह फरमाते हैं कि इसमें अच्छे लोग वो हैं जो अपनी गलतियों को जानकर, उन्हें मानकर उनसे तौबा करें और दोबारा उनकी तरफ ना जाने का फैसला करें। तो आइए, अब जब हम तौबा करते हैं तो कई लोगों के दिमाग में ये बात भी आती है कि क्या हमारी तौबा जो है, जो हमने तौबा की, जो अल्लाह से माफ़ी मांगी, क्या वो तौबा कबूल हुई, क्या अल्लाह ने हमारी तौबा को कबूल किया। तो ये जानने के दोस्तों 4 निशानियां हैं जिससे आप ये पता कर सकते हैं कि आपकी तौबा जो है वो अल्लाह की बारगाह में कबूल हुई है या नहीं हुई है। तो चलिए आज हम इसी बारे में आपको बताएंगे कि आप किस तरह से पता कर सकते हैं कि आपकी Tauba Qabool Hui या। Huzur Saiyyedna Gausul Aazam ने बताया कि कैसे पता चले कि किसी शख्स की Tauba Qabool हो गई है, उसकी कबूलियत की पहचान कैसे हो, उसकी निशानियां क्या हैं। तो दोस्तों, ये जानने के लिए हमें किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं। Gausul Aazam का फरमान है कि 4 निशानियां ऐसी हैं कि जिनसे पता चलता है कि इंसान की तौबा अल्लाह की बारगाह में कबूल हुई है या नहीं। तो तौबा की पहली अलामत ये है कि ज़ुबान पाक हो जाए। तो पहली अलामत तौबा के लिए है कि उस शख्स की जो ज़ुबान है वो झूठ बोलना और गीबत करने से रुक गई है या नहीं, ये इस शख्स को देखना होगा। अगर कोई भी शख्स ये पता करना चाहता है कि उसकी Tauba Qabool Huye Hai Ya Nhi हुई है, तो सबसे पहली बात वो ये देखे कि क्या उसकी ज़ुबान अब झूठ बोलने और गीबत करने से रुकी है या नहीं। अगर वो अब भी गीबत करता है, दूसरों के गैर ज़रूरी मामलों में बोलता है, जो उसे समझ जाना चाहिए कि उसकी Tauba Qabool नहीं हुई है। तो आगे बढ़ते हैं। तौबा की दूसरी अलामत ये है कि उस इंसान के दिल में किसी के लिए बुग़्ज़ ना रहे और किसी के लिए हसद और अलावत ना रहे। तो दोस्तों, ये है तौबा की दूसरी अलामत कि जिससे आप पता कर सकते हैं आपकी तौबा अल्लाह की बारगाह में कबूल हुई है या नहीं हुई है। वो शख्स खुद अपने अंदर झांक कर देखे कि क्या उसके अंदर दूसरे इंसानों के लिए कोई हसद, जलन या ऐसी चीज़ें तो नहीं रह गई हैं। अगर अब भी ये चीज़ें रह गई हैं तो उस शख्स को ये समझ लेना चाहिए कि उसकी तौबा जो है वो कबूल नहीं हुई। चलिए आगे बढ़ते हैं। तौबा की तीसरी, तौबा की कबूलियत की तीसरी निशानी ये है कि बुरी सोहबतों और संगतों को छोड़ दिया जाए। अगर कोई इंसान तौबा करता है और उसके बाद उसी सोहबत या संगत में जाता है जहाँ से उसे गुनाहों की आदत लगी हो, बुरे कामों की आदत लगी हो या अल्लाह की नाफरमानी की लत लग गई हो, तो वो समझ ले कि उसकी Tauba Qabool नहीं हुई। तो दोस्तों, जिस सोहबत में रहने से, जिस संगत में रहने से आपको अल्लाह की नाफरमानी करने जैसा काम एक बहुत ही छोटा काम लग रहा है, तो हमें सबसे पहले उस सोहबत को छोड़ना होगा। ऐसी मजलिसों में, ऐसे लोगों के बीच बैठना छोड़ना होगा।
अगर हमने ये आदत अपने अंदर छोड़ दी तो इंसान को समझ लेना चाहिए कि उसकी कबूलियत जो है तौबा की वो हो चुकी है। पर अगर नहीं, तौबा करने के बाद भी आप वही संगति में, वही सोहबत में जाकर बैठ रहे हैं, तो हमें ये समझ लेना होगा कि हमारी तौबा अभी अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं हुई है। TaubaQaboolHoneKi4Ni है कि बंदा देखे कि उसके तौबा करने के बाद उसके अंदर इबादत की रहबत आई है या नहीं। तो दोस्तों, ये है तौबा की कबूलियत की चौथी निशानी कि अब शख्स ये देखे अपने अंदर झांक कर कि उसके अंदर नेक कामों की चाहत बढ़ी है या नहीं। नेकी में, तिलावत में, ताअत में, जिक्र में, तस्बीह में, भलाई में, एहसान में, दूसरों की खैरियत में ज़ौक़ और शौक़ बढ़ा है या नहीं। अगर ऐसा नहीं है तो वो समझ ले कि उसकी Tauba Qabool नहीं है हुई। पर अगर ऐसा है, वो ज़ोरों शोरों से अल्लाह का जिक्र करने में और दूसरों की मदद करने में, भलाई करने में, तिलावत करने में ज़ौक़ शौक़ रखने लगा है, तो वो समझ जाए कि उसकी तौबा जो है वो अल्लाह की बारगाह में कबूल हो चुकी है। तो दोस्तों, यही थी वो चार निशानियाँ जो Huzur Saiyyedna Gausul Aazam ने और तमाम औलिया, सूफिया और बुजुर्गाने दीन ने हमें बताई, जिनसे कोई भी शख्स ये पता कर सकता है कि उसकी Tauba Qabool Huye Ya Nhi. जब इंसान अपने अंदर ये सभी अलामतें और निशानियां देखे तो वो महसूस करे कि उसकी तौबा अल्लाह की बारगाह में कबूल हो चुकी है। तो दोस्तों, यही था हमारा आज का वीडियो। तो ये ऐसी चार अलामतें हैं, ऐसी चार निशानियां हैं जिनसे इंसान बिना किसी के पास जाए, बिना किसी की मदद तलब किए खुद ही अपने अंदर झांक कर पता लगा सकता है कि उसकी तौबा जो है, उसने जो माजरत की वो अल्लाह की बारगाह में कबूल हुई या नहीं। क्योंकि वो शख्स खुद ही पता लगा सकता है, वो खुद ही बता सकता है कि क्या वो झूठ बोल रहा है, अपने अंदर वो खुद झांक के देख सकता है, कोई दूसरा जो है वो उसके अंदर नहीं झांक सकता। वो शख्स कब झूठ बोल रहा है, कब गीबत कर रहा है, कब बुरी संगत में जाके बैठ रहा है, ये ये बातें उस शख्स के अलावा और कोई पता नहीं लगा सकता। तो ये चार जो निशानियां हैं वो हमें Huzur Saiyyedna Gausul Aazam ने बता दी हैं कि अगर आप चाहें तो खुद ही पता कर सकते हैं कि इन चार निशानियों से आपकी Tauba Qabool Huye Ya Nhi हुई। तो दोस्तों, इसी के साथ हमारा आज का वीडियो पूरा होता है और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो उसे ज़रूर ज़रूर लाइक करें और अगर आपको लगता है कि हमारा वीडियो थोड़ा भी यूज़फुल है या दूसरों तक भी ये बातें पहुंचनी चाहिए तो प्लीज़ हमारे वीडियो को दूसरों तक शेयर भी करें। Subscribe करके चैनल का है Bell Icon hit करें ताकि आपको आने वाले सभी वीडियोस के जो नोटिफिकेशंस हैं वो भी टाइम पर मिलते रहें। तो दोस्तों, हमने इससे पहले भी काफ़ी सारे वीडियोस बनाए हैं, उसमें से कुछ वीडियोस के जो लिंक हैं वो हम आपको नीचे दे रहे हैं। उसमें से कुछ फेमस वीडियोस, जैसा कि आप सब जानते हैं कि Ertugrul Ghazi serial जो है वो बहुत ही फेमस चल रहा है, उससे रिलेटेड भी हमने कुछ वीडियोस बनाए हैं। उसके लिंक्स जो हैं हम अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर रहे हैं, तो ज़रूर जाइए उन वीडियोस को भी देखिए। अगर आपको पसंद आते हैं तो प्लीज़ उन्हें दूसरों तक शेयर भी करिए। और जाते जाते अगर आपको लगता है कि ये वीडियो ज़रा भी यूज़फुल हैं या दूसरों तक भी ये बातें पहुंचनी चाहिए तो इसे लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे चैनल को Subscribe करके Bell Icon को हिट करें ताकि आने वाले सभी वीडियोस के जो नोटिफिकेशंस हैं वो आपको बराबर मिलते रहें। तो दोस्तों, जाने से पहले एक बात और कि अगर आप चाहते हैं कि हम किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो बनाएं तो आप हमें वो भी कमेंट सेक्शन पे कमेंट करके बता सकते हैं। हम पूरी कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द उस टॉपिक पे वीडियो बनाएं। तो चलिए इसी के साथ अब आप हमें इजाज़त दीजिए। अब आपसे मुलाकात होगी हमारे अगले वीडियो पे। तब तक के लिए फ़ी अमान अल्लाह।